हाइ फ्रेंड्स मैं हूए रेखा यादव वेल्कम टो रेखा किचन और आज मैं बनाने चारे हूँ अमडूर्स की चटपटी चाट और देखते हैं इसमें क्या अलगत और कैसे बनता है अचा अभी थंडीके मौसम में अमडूर्स बहुत अच्छे मिलते हैं मीठे मिलते हैं किसे बंदा है यह मैने लिया है जीरा मेंने भून लिया लिया है और मने रंच निंबु का अधह मैं रज लिया है और यоты ओंधा समय है चाट मसाल misunderstood बोड़ा सारा दनिया लेंगे और 14 चमश मैंने मिर्शिक और लिया है रिड़ नमक लेंगे स्वाथ के अंशार और यह मैंने कि सबसे पहले हम अंव्रोथ को मैंने अच्छे से धोल लिया था और इसे पूश लिया था मेने दो के स्थार्ण कर लेंगे कि अध्यान से कट करिया मैं और इसको हम आईसे करके कट कर लेंगे करेंगे दो हाग में आपको जिटना बड़ा छोटा कट करना आप कर सकते हैं तो ऐसे करके सारे अम्रोधों को मैं कट कर लूँगी और यह तो यह मैंने सारे अम्रोध को कट कर लिया है और यह थोड़े जो रेड़ वाले हुथे हैं वह है ओर मीठा है और यह ज्यादा पका हूए नहीं है इसमें धोड़ा सा चटनी धनिया और पुदिनी के डौब्रियों में आपके तो सिर्फ धनिया की चटनी डाल सकते हैं जो मस्टर्च स्वास आते हुँ भी डाल सकते हैं तो थोड़ासा डाल रहे हैं आधा टेबल स्कून अपने टेस्ट की साफ से हर एक चित डालिए और मिर्ची पाउडर जीरा पाउडर और चाट मसाला डाले और साधा नमक तो ध्यान से डालिए अपनामक इसे हम मिक्स करेंगे और इसमें हम में डालें निम्बू का रस और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे बहुत चटपटी चाट दमती है और बहुत पसंद आता है बड़ी स्कूपे सब खाते हैं और अमरूत खाना बहुत अच्छा होता है स्कीन के लिए तो हर एक चीज के लिए बहुत फायदे है आप बनाईए और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लिए सारी चीजों को मिला लिया है और इसमें हम डालेंगे फारा दन्या थोड़ा सा रखेंगे डालेंशिंग के लिए और जैसे मैंने बोला हर एक चीज आप अप इबर ज़रूर बनाके देखिए आप बहुत अच्छे लगता है खाने में और अभी इसको हम सब्सक्राइट में निकाल लेंगे और तुरंट सब्सक्राइगे और यह मैंने एक सब्सक्राइट में निकाल लिया है थोड़ा साइसे हम हरा धनिया से कानिश्ट करतेंगे तो यह हमारा अम्रूत का चटपटा चाट पन के तयार है आप बनाएए अगर आपको पसंद है तो प्लेस मुझे कमेंड करें और यह बनाते हैं तो तुरंट बनाएए और सव करिए और इसका मज़ा लेजिए और फिर से मिलते हूं मैं नए रेसिपी में और अगर यह पसंद है तो प्लेस मुझे कमेंड करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें और बेल बटन जरू दबाएं और देखिए कितना दिखने में इतना यमी है और खाने में तो और बहुत टेस्टी और लाजवाब है तब ज़रू बनाएए यह चाट और फिर से मिलत करेंस